दिवचन अध्याय चार हे मेरे पुत्रो पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राप्त करने में मन लगाओ क्योंकि मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है मेरी शिक्षा को न छोड़ो देखो मैं भी अपने पिता का पुत्र था और माता का अकेला दुला रहा था और मेरा पिता मोझे यह कहकर सिखाता था कि तेरा मन मेरे वचन पर लगा रहे तुमेरी आज्याओं का पालन कर तब जिवित रहेगा बुद्धी को प्राप्त कर समझ को भी प्राप्त कर उनको भूल न जाना ने मेरी बातों को छोड़ना बुद्धी को न छोड़ वह तेरी रक्षा करेगी उससे प्रिती रख वह तेरा पहरा देगी बुद्धी सुरेष्ट है इसलिए उसकी प्राप्ती के लिए यतन कर जो कुछ तू प्राप्त करे उसे प्राप्त तो कर परंतु समझ की प्राप्ती का यतन घटने न पाए उसकी बढ़ाई कर वह तुझको बढ़ाएगी जब तू उससे लिपड़ जाए तब वह तेरी महिमा करेगी वह तेरे सिर पर शोभायमान भूशन बांधेंगी और तुझे सुन्दर मुकुट देगी है मेरे पुत्र मेरी बाते सुनकर ग्रहन कर तब तू बहुत वर्ष तक जिवित रहेगा मैंने तुझे बुद्धी का मारग बताया है और सीधाई के पत पर चलाया है चलने में तुझे रोक टोक न होगी और चाहे तु दवड़े तो भी ठोकर न खाएगा शिक्षा को पकड़े रहा उसे छोड़ न दे उसकी रक्षा कर क्योंकि वही तेरा जीवन है दुष्टों की बाट में पाव न धरना और न बुरे लोगों के मारग पर चलना उसे छोड़ दे उसके पास से भी न चल उसके निकट से मूड़ कर आगे बढ़ जा क्योंकि दुष्टों लोग यदि बुराई न करे तो उनको नींद नहीं आती और जब तक वे किसी को ठोकर न खिलाए तब तक उन्हें नींद नहीं पड़ती वे तो दुष्टता से कमाई की हुई रूटी खाते हैं और उपद्रों के द्वारा पाया हुआ दाखमधू पीते हैं परंतु धर्मियों की चाल उस चमकती हुई जोटी के समान है जिसका प्रकाश दो पहर तक अधिक अधिक बढ़ता रहता है दुष्टों का मारग घोर अंधिकार मैं है वे नहीं जानते कि हम किस से ठोकर खाते हैं है मेरे पुत्र मेरे वचन ध्यान धर के सुन और अपना कान मेरी बातों पर लगा इनको अपनी आँखों की ओट न होने दे बरन अपने मन में धारण कर क्योंकि जिनको वे प्राप्त होती है वे उनके जीवित रहने का और उनके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होती है सबसाधिक अपने मन की रक्षा कर क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है तेड़ी बात अपने मुह से मत बोल और चालबाजी की बाते कहना तुझ से दूर रहे तेरी आखे सामने की ही और लगी रहे और तेरी पलके आगे की और खुली रहे अपने पाव धरने के लिए मारग को समर्थ कर और तेरे सब मारग ठीक रहे न तो दहिनी मुढ़ना और न बाय और अपने पाव को बुराई के मारग पर चलने से हटा ले तिवचन अध्याय चार हे मेरे पुत्रो पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राफ्थ करने में मन लगाओ क्योंकि मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है मेरी शिक्षा को न छोड़ो देखो मैं भी अपने पिता का पुत्र था और माता का अकेला दुला रहा था और मेरा पिता मुझे यह कहकर सिखाता था की तेरा मन मेरे वचन पर लगा रहे तुमेरी आज्याओं का पालन कर तब जिवित रहेगा बुद्धी को प्राप्त कर समझ को भी प्राप्त कर उनको भूलन जाना ने मेरी बातों को छोड़ना बुद्धी को न छोड़ वह तेरी रक्षा करेगी उससे प्रीती रख वह तेरा पहरा देगी बुद्धी सुरेष्ट है इसलिए उसकी प्राप्ती के लिए यतन कर जो कुछ तू प्राप्त करे उससे प्राप्त तो कर परंतु समझ की प्राप्ती का यतन घटनी न पाए उसकी बढ़ाई कर वह तुझको बढ़ाएगी जब तु उससे लिपड़ जाए तब वह तेरी महिमा करेगी वह तेरे सिर पर शोभायमान बूशन बान देंगी और तुझे सुन्दर मुकुट देगी है मेरे पुत्र, मेरी बाते सुनकर ग्रहन कर तब तु बहुत वर्ष तक जीवित रहेगा मैंने तुझे बुद्धी का मारग बताया है और सीधाई के पत पर चलाया है चलने में तुझे रोक टोक न होगी और चाहे तु दवडे, तो भी ठोकर न खाएगा शिक्षा को पकड़े रहा उसे छोड़ न दे, उसकी रक्षा कर क्योंकि वही तेरा जीवन है दुष्टों की बाट में पाव न धरना और न बुरे लोगों के मारग पर चलना उसे छोड़ दे, उसके पास से भी न चल उसके निकट से मूड़ कर आगे बढ़ जा क्योंकि दुष्टों लोग यदि बुराई न करे तो उनको नींद नहीं आती और जब तक वे किसी को ढोकर न खिलाए तब तक उन्हें नींद नहीं पड़ती वे तो दुष्टता से कमाई की हुई रूटी खाते है और उपद्रों के द्वारा पाया हुआ दाखमधू पीते है परन्तु धर्मियों की चाल उस चमकती हुई जोती के समान है जिसका प्रकाश दो पहर तक अधिक अधिक बढ़ता रहता है दुष्टों का मारग घोर अंधिकार में है वे नहीं जानते कि हम किस से ठोकर खाते है है मेरे पुत्र मेरे वचन ध्यान धर के सुन और अपना कान मेरी बातों पर लगा इनको अपनी आँखों की ओट न होने दे बरन अपने मन में धारन कर क्योंकि जिनको वे प्राप्त होती है वे उनके जीवित रहने का और उनके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होती है सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वहीं है तेड़ी बात अपने मुँँ से मत बोल और चालबाजी की बाते कहना तुझ से दूर रहे तेरी आखे सामने की ही और लगी रहे और तेरी पलके आगे की और खुली रहे अपने पाव धरने के लिए मार्ग को समर्थ कर और तेरे सब मार्ग ठीक रहे न तो दहिनी मुढ़ना और न बाय और अपने पाव को बुराई के मार्ग पर चलने से हटा ले दिवचन अध्याय चार हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राफ्थ करने में मन लगाओ क्योंकि मैंने तुमको उत्तम शिक्षा दी है मेरी शिक्षा को न छोड़ो देखो मैं भी अपने पिता का पुत्र था और माता का अकेला दुला रहा था और मेरा पिता मुझे यह कहकर सिखाता था कि तेरा मन मेरे वचन पर लगा रहे तु मेरी आज्याओं का पालन कर तब जिवित रहेगा बुद्धी को प्राप्त कर समझ को भी प्राप्त कर उनको भूल न जाना नि मेरी बातों को छोड़ना बुद्धि को न छोड़ वह तेरी रक्षा करेगी उससे प्रिती रख वह तेरा पहरा देगी बुद्धि स्वलिष्ट है इसलिए उसकी प्राप्ति के लिए यतन कर जो कुछ तू प्राप्त करे उसे प्राप्त तो कर परन्तु समझ की प्राप्ति का यतन घटनी न पाए उसकी बढ़ाई कर वह तुझको बढ़ाएगी जब तु उससे लिपड़ जाए तब वह तेरी महिमा करेगी वह तेरे सिर्पर शुभायमान भूशन करेगी